हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके YouTube channel S M classes में।
तो दोस्तों, आज के इस वीडियो का हमारा टॉपिक है अभिक्रिया की आणविकता और अभिक्रिया की कोटि में अंतर, यानी कि difference between molecularity of reaction and order of reaction. तो इसके पहले मैंने आपको अभिक्रिया की आणविकता क्या होती है, अभिक्रिया की कोटि क्या होती है, अभिक्रिया की कोटि कितने प्रकार के होते हैं या फिर अभिक्रिया की आणविकता कितने प्रकार की होती है, इन सब के बारे में डिटेल से आपको बता रखा है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उन सभी वीडियो का लिंक मैंने आज के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उस लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। तो हम बात करते हैं अभिक्रिया की आणविकता और अभिक्रिया की कोटि के अंतर के बारे में। तो हम इसे पॉइंट वाइज पढ़ेंगे और उदाहरण के साथ समझेंगे। आज का ये वीडियो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, तो आप इसे ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो हमारा पहला पॉइंट है अभिक्रिया की आणविकता का। अभिक्रिया की आणविकता प्राथमिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिक्रियक अणुओं की संख्या को कहते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो अभिक्रिया की आणविकता होती है, अभिक्रिया में अभिक्रियक के कितने अणु भाग ले रहे हैं उनकी संख्या को ही हम अभिक्रिया की आणविकता कहते हैं। यहाँ पर प्राथमिक अभिक्रिया है और पिछली वीडियो में मैंने आपको प्राथमिक अभिक्रिया के बारे में बताया है। यहाँ पर भी मैं थोड़ा सा डिस्कस कर लेता हूँ। मैंने बताया था कि प्राथमिक अभिक्रिया वह अभिक्रिया होती है जो केवल एक ही चरण में पूरी हो जाती है। तो जब कोई अभिक्रिया एक ही चरण में पूरी होती है तो उसे हम बोलते हैं प्राथमिक अभिक्रिया। तो आइए हम उदाहरण के द्वारा अभिक्रिया की आणविकता को समझते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हाइड्रोजन का एक अणु और आयोडीन का एक अणु आपस में मिलकर दो अणु हाइड्रोजन आयोडाइड के बना रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे कि अभिक्रियक के अणुओं की जो संख्या है, यानी कि हाइड्रोजन और आयोडीन के एक एक अणु भाग ले रहे हैं। तो मैंने बताया है कि किसी भी अभिक्रिया में, यानी कि किसी भी प्राथमिक अभिक्रिया में किसी भी अभिक्रियक की जो अणुओं की संख्या होती है वही उसकी आणविकता कहलाती है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं हाइड्रोजन के एक अणु और आयोडीन के एक अणु हैं, तो यहाँ पर अभिक्रिया की जो आणविकता होगी वो होगी दो, क्योंकि यहाँ पर अभिक्रियक के अणुओं की संख्या क्या है, दो है। तो नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पर अभिक्रिया की आणविकता क्या दी है, वन प्लस वन। वन क्यों लिखा है, वन लिखा है हाइड्रोजन के लिए और दूसरा वन क्यों लिखा है आयोडीन के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि अभिक्रिया की आणविकता को हम थ्योरेटिकल तरीके से, यानी कि सैद्धांतिक रूप से ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ पर किसी भी प्रैक्टिकल या फिर एक्सपेरिमेंट की ज़रूरत नहीं होती है। अब बात करते हैं अभिक्रिया की कोटि की। तो यदि हम बात करें अभिक्रिया की कोटि की, तो अभिक्रिया की कोटि दर नियम में उपस्थित अभिक्रियक की सांद्रता पदों के घातांकों के योग द्वारा प्राप्त किया जाता है। यानी कि अभिक्रिया की कोटि ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं, अभिक्रियक की जो सांद्रता होती है, ठीक है, उसकी सांद्रता को हम घात के रूप में व्यक्त करते हैं। यानी कि कोई भी अभिक्रिया की जो दर है उसमें अभिक्रियक की जो सांद्रता है, और उस सांद्रता को हम घात के रूप में लिखते हैं और वही कहलाता है हमारा अभिक्रिया की कोटि। तो यहाँ पर मैं एक उदाहरण ले ले रहा हूँ। यहाँ पर आपका अमोनिया है जिसका मॉलिब्डेनम के सरफेस पे अपघटन हो रहा है और ये टूट कर नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का निर्माण कर रहा है। अब यदि हमें इसकी अभिक्रिया की कोटि ज्ञात करनी है तो हमें क्या करना होगा, अभिक्रिया का दर नियम पता करना पड़ेगा। तो जैसा कि मैंने आपको बता रखा है कि अभिक्रिया की जो दर है वो हम केवल एक्सपेरिमेंटली या फिर प्रैक्टिकली ज्ञात कर सकते हैं, इसे हम सैद्धांतिक रूप से यानी कि थ्योरेटिकली ज्ञात नहीं कर सकते। तो इस अभिक्रिया पर अगर हम प्रैक्टिकली यानी कि प्रायोगिक रूप से अध्ययन करें तो हम देखेंगे कि जो अभिक्रिया की दर होगी वो वेग स्थिरांक और अमोनिया की सांद्रता के घात जीरो के रूप में हमें प्राप्त होगी। तो जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बता रखा है कि ये जो बड़ा वाला ब्रैकेट है यह सांद्रता को प्रदर्शित करता है। तो देखिए हमें दर नियम मिल गया और दर नियम में मैंने बताया था कि अभिक्रिया की सांद्रता के पदों के जो घातांक होते हैं वही हमारे क्या कहलाते हैं, अभिक्रिया की कोटि कहलाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके घात जीरो है तो यहाँ पर हमारी अभिक्रिया की कोटि क्या होगी, जीरो होगी। तो यहाँ पर हमारा अभिक्रियक एक ही है, इसलिए हमने एक ही अभिक्रियक की सांद्रता को लिया है। यदि यहाँ पर एक से अधिक अभिक्रियक होते हैं तो सभी की सांद्रता के जो घातांक होते हैं उनको हम जोड़ लेते हैं और जोड़कर अभिक्रिया की कोटि ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ और पता चल गया होगा कि जब अभिक्रिया की कोटि हम ज्ञात करते हैं तो उसे हम एक्सपेरिमेंटली ज्ञात करते हैं, यानी कि प्रैक्टिकली ज्ञात करते हैं, इसे हम थ्योरेटिकली ज्ञात नहीं कर सकते, जैसा कि अभिक्रिया की आणविकता में हम लोगों ने किया था। तो अभी जो मैंने कंसेप्ट बताया अब इसे हम पॉइंट के रूप में लिखते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया कि जो अभिक्रिया की आणविकता होती है वो सैद्धांतिक राशि है, यानी कि थ्योरेटिकल वैल्यू है। हम इसे थ्योरेटिकली क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। मतलब हम रिएक्शन देखें और रिएक्शन में देखेंगे कि कितने अणु भाग ले रहे हैं, हम आसानी से अभिक्रिया की आणविकता निकाल सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें अभिक्रिया की कोटि की, तो जो अभिक्रिया की कोटि है यह एक प्रायोगिक राशि है, यानी कि यह एक एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है और इसे हम सिर्फ प्रयोगों द्वारा ही ज्ञात कर सकते हैं। आइए देखते हैं अगला पॉइंट क्या कहता है। अगला पॉइंट कहता है कि अभिक्रिया की आणविकता शून्य नहीं हो सकती, यानी कि आप कभी भी अभिक्रिया की आणविकता शून्य नहीं देख सकते, जबकि अभिक्रिया की कोटि शून्य भी हो सकती है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब इस पॉइंट को हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। तो कभी भी आप देखेंगे कोई भी अभिक्रिया होती है उसमें कम से कम एक अणु तो भाग ही लेंगे। जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं कि अमोनिया के दो अणु भाग ले रहे हैं, ठीक है। तो अमोनिया के दो अणु भाग ले रहे हैं और टूट कर नाइट्रोजन और हाइड्रोजन में टूट रहा है, टूट जा रहा है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि अभिक्रिया में दो अणु अमोनिया के हैं तो यहाँ पर अभिक्रिया की आणविकता क्या होगी, दो होगी। कभी भी अभिक्रिया की आणविकता जीरो नहीं हो सकती, कम से कम एक अणु तो भाग लेंगे। अब यदि आप यहाँ पर अमोनिया के अणुओं की संख्या जीरो लेंगे तो जब जीरो लेंगे तो अभिक्रियक जीरो हो जाएगा, तो उत्पाद तो बनेगा ही नहीं। इसलिए कभी भी अभिक्रिया की आणविकता शून्य नहीं होती। जबकि बात करें हम अभिक्रिया की कोटि की, तो अभिक्रिया की कोटि शून्य हो सकती है। तो यदि इस अभिक्रिया में देखें कि अमोनिया के दो अणु से नाइट्रोजन और हाइड्रोजन बन रहे हैं, ठीक, तो इस अभिक्रिया की अगर हमें कोटि निकालनी होगी तो अभिक्रिया की दर निकालेंगे, और अभिक्रिया की दर निकालने के लिए हम एक्सपेरिमेंट करेंगे, और जब एक्सपेरिमेंट करेंगे तो देखेंगे जो अभिक्रिया की दर है अमोनिया के लिए वो जीरो होती है। अब जब अभिक्रिया की दर अमोनिया के लिए जीरो है, यानी कि इसकी सांद्रता जीरो है, तो अभिक्रिया की कोटि यहाँ पर क्या होगी, जीरो होगी। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अभिक्रिया की जो आणविकता होती है वो कभी शून्य नहीं हो सकती, परंतु अभिक्रिया की कोटि शून्य हो सकती है। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट कहता है कि अभिक्रिया की आणविकता तीन से अधिक नहीं होती। क्यों नहीं होती, इसके लिए मैंने पिछले वीडियो में बता रखा है, आप वो वीडियो जरूर देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि अभिक्रिया की आणविकता तीन से अधिक क्यों नहीं हो सकती। जबकि अगर हम बात करें अभिक्रिया की कोटि की, तो अभिक्रिया की कोटि तीन से अधिक हो सकती है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ कि अभिक्रिया की आणविकता तीन से अधिक क्यों नहीं हो सकती। तो मैंने पिछले वीडियो में आपको बहुत ही डिटेल से बताया है, तो अगर आप चाहे तो वो वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम बात करते हैं अभिक्रिया की आणविकता तीन से अधिक क्यों नहीं हो सकती। जैसे यहाँ पर मान लेते हैं कोई अभिक्रिया हो रही है, उसमें तीन अणु भाग ले रहे हैं, तो यहाँ पर तीनों मॉलिक्यूल को मैंने अलग-अलग तरीके से दिखाया हुआ है, ठीक है। और मैंने बताया था कि अभिक्रिया होने के लिए ये ज़रूरी है कि ये तीनों अणु आपस में टक्कर करें, यानी कि इनमें टक्कर सिद्धांत लागू होगा। मैंने टक्कर सिद्धांत भी बताया था, ठीक है। और दूसरा पॉइंट ये कहता है कि इनका जो टक्कर हो वो एक विशेष एंगल पे होता है, यानी कि किसी भी अभिक्रिया में जो अणु आपस में टकराते हैं सबके टक्कर का जो एंगल होता है एक फिक्स एंगल होता है। अगर टक्कर का एंगल बदलता है तो वहाँ पर अभिक्रिया पॉसिबल नहीं होता। तो यदि अणुओं की संख्या कम होती है तो जो टक्कर वाले एंगल हैं उनके बनने की प्रायिकता, यानी कि उनके बनने के जो चांसेस होते हैं वो अधिक होते हैं। लेकिन जैसे जैसे अणुओं की संख्या बढ़ती है तो उनका वो विशेष एंगल यानी कि फिक्स एंगल बनना क्या हो जाता है, कम हो जाता है, उनके चांसेस क्या होते हैं, कम हो जाते हैं। तो इसलिए जैसे जैसे आणविकता बढ़ती है, जैसे तीन से अधिक हुई तो वहाँ पर इतने अधिक अणु हो जाते हैं कि वो उसी एंगल पे टकराए ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता, और इस वजह से अभिक्रिया की जो आणविकता होती है वो तीन से अधिक नहीं हो पाती। जबकि अभिक्रिया की कोटि के लिए मैंने बताया था कि अभिक्रिया की कोटि सांद्रता पर निर्भर करती है, तो सांद्रता तो आपके कई अणुओं की निकल सकती है, यानी कि कई अभिक्रिया की निकल सकती है, तो वहाँ पर अभिक्रिया की जो कोटि होती है तो अभिक्रिया की कोटि तीन से अधिक हो सकती है। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट कहता है कि अभिक्रिया की आणविकता भिन्नात्मक संख्या नहीं हो सकती, जबकि अभिक्रिया की कोटि भिन्नात्मक संख्या हो सकती है। यानी कि कभी भी हम देखेंगे तो किसी भी अभिक्रिया के लिए आणविकता कभी भिन्न में नहीं आएगा, जबकि अभिक्रिया की कोटि भिन्न संख्या हो सकती है। अगला पॉइंट कहता है कि जो अभिक्रिया की आणविकता होती है केवल प्राथमिक अभिक्रियाओं के लिए निश्चित होती है। यानी कि आपको मैंने वीडियो में बता रखा है पिछली वीडियो में कि जो अभिक्रिया की आणविकता होती है केवल प्राथमिक अभिक्रियाओं पर लागू होती है, जटिल अभिक्रियाओं पर लागू नहीं होती। जबकि अभिक्रिया की कोटि की बात करें तो अभिक्रिया की कोटि प्राथमिक तथा जटिल दोनों प्रकार की अभिक्रियाओं के लिए निश्चित होता है। अब ये प्राथमिक अभिक्रियाएं क्या होती है, जटिल अभिक्रियाएं क्या होती हैं, तो आप पिछली वीडियो को देखकर समझ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और यदि कोई भी डाउट हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।